Hello student, welcome to Equator Academy Dehradun. और मैं लाया हूँ आप लोगों के लिए एक छोटा सा वीडियो Uttarakahnd हिस्ट्री के एमसीक्यू का, जो आपके आने वाले प्रीलिम्स ukpsc में आ सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं इस छोटे से वीडियो की। पहला क्वेश्चन जैसे कि आपको दिख रहा है, भागवत संप्रदाय में भक्ति के रूपों की संख्या है, ठीक है। जो आपका भागवत संप्रदाय है उसमें आपके भक्ति के रूपों की संख्या को बताना है। जैसे कि पहला ऑप्शन है सात है कि आठ है कि नौ है कि दस है। ये प्राचीन Uttarakahnd से आपका क्वेश्चन है। कुछ इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। चलिए बच्चों, इसका जो आंसर है वो है आपका सी। आपके टोटल जो संप्रदाय भक्ति के रूपों की संख्या बताई गई है वो आपके नौ बताई गई, ठीक है। यहाँ पर एक और एडिशनल फैक्ट आप लिख सकते हैं, वो क्या है कि इन नौ प्रकार की भक्ति का जो उल्लेख है इसमें वो आपका है नारदीय भक्ति सूत्र में, ठीक है। नहीं, किसमें उल्लेख है? नारदीय, नारदीय भक्ति, नारदीय भक्ति सूत्र में आपका उल्लेख है, ठीक है, पहली चीज। और इसका एक और नाम जो हमको मिलता है किताबों में, जो एग्जाम में पूछ सकते हैं, नवदा भक्ति भी मिलता है, नवदा भक्ति भी, नवदा भक्ति भी मिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू को देखेंगे। बुद्ध कौशाम्बी किसके राज्यकाल में आए थे? इनमें से आपको बताना है कि आ, उस समय कौन वहाँ राजा था जब बुद्ध जो है कौशाम्बी आए थे। ऑप्शंस आपके सामने दिख रहे हैं, शतानीक है या उदयन है या बोधि है या निकक्षु है। चलिए बच्चों, इसके आंसर की बात करते हैं। तो गौतम बुद्ध जो थे वो किसके टाइम पे, उदयन के टाइम पे जो है वो कौशाम्बी आए थे, ठीक है। यहाँ कौशाम्बी आपको पता होना चाहिए कि किसकी, आपने पढ़ा होगा सोलह महाजनपद के बारे में, सोलह महाजनपद के बारे में आपने पढ़ा होगा। तो कौशाम्बी जो है वो वत्स, इसकी वत्स महाजनपद की राजधानी हुआ करती। तो एक क्वेश्चन तो आपको यहाँ से याद रखना है कि भाई कौशाम्बी जो है वो किसकी राजधानी हुआ करती थी। केवी से याद रखना, कौशाम्बी जो है वो वत्स महाजनपद की राजधानी हुआ करती थी, ठीक है। पहला चीज़ तो ये हो गया। दूसरा अगर एक और फैक्ट है जो आपके एग्जाम में आ सकता है कि बुद्ध ने अपने जीवन में सर्वाधिक उपदेश जो दिए, ठीक है, सबसे ज़्यादा उपदेश अगर आए कि बुद्ध ने सबसे ज़्यादा उपदेश जो है वो कहाँ पर दिए, तो आपने टिक करना है श्रावस्ती में दिए, ठीक है। सबसे ज़्यादा उपदेश जो है वो इन्होंने श्रावस्ती, श्रावस्ती में दिए। ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। अब श्रावस्ती जो थी वो आपकी किसकी कैपिटल थी या राजधानी थी? तो श्रावस्ती जो थी वो आपके कौशल की राजधानी हुआ करती थी। फिर आ, मगध को जो है उन्होंने अपना क्या बनाया था, मेन तौर पे जो प्रचार केंद्र था, प्रचार केंद्र इसको बनाया था, मगध को बनाया था, ठीक है। तो ये कुछ तीन ऐसे फैक्ट्स हैं जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ेंगे, किस धर्म को राष्ट्रकूटों का संरक्षण प्राप्त था? ठीक है, इनमें से कौन सा धर्म था जिसमें राष्ट्रकूटों ने उनको संरक्षण दिया था? अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे पूछ लेते हैं, बौद्ध धर्म है, जैन धर्म है, शैव धर्म है या शाकत धर्म है। चलिए बच्चों, इसकी अगर हम लोग बात करें आंसर, तो इसका आंसर है आपका जैन धर्म, ठीक है। तो जैन धर्म को राष्ट्रकूटों ने क्या दिया था? संरक्षण दिया था। अब अगर कुछ और फैक्ट्स के बारे में बात करें जो एग्जाम में पूछ सकते हैं कि राष्ट्रकूटों ने जैन धर्म को संरक्षण प्रदान किया, उसके साथ साथ उन्होंने हिंदू धर्म को भी क्या दिया था, अपने यहाँ प्रधानता दी थी। यानी कि हिंदू धर्म और जैन धर्म दोनों को जो राष्ट्रकूट के राजा थे वो मानते थे। <coughs> अब अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट या फेमस राष्ट्रकूट राजाओं की बात करूं जिन्होंने जैन धर्म को वो दिया था, समर्थन दिया था, जैसे कि अमोघ वर्ष प्रथम, इंद्र चतुर्थ, कृष्ण द्वितीय और इंद्र तृतीय, ठीक है। और अमोघ वर्ष जो थे आपके, अमोघ वर्ष, ठीक है, तो अमोघ वर्ष प्रथम के समय में एक बड़े प्रख्यात आपके जैन विद्वान थे जिनका नाम था जिनसेन, वो उनके दरबार में उपस्थित थे, जिनसेन, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है कि भाई जिनसेन जो है इन चारों में से किसके दरबार में उपस्थित थे या रहा करते थे, तो आपने टिक करना है अमोघ वर्ष प्रथम के दरबार में रहा करते थे। अब जो ये जैन विद्वान जिनसेन थे, इन्होंने आदि पुराण नामक पुस्तक लिखी, ठीक है, आदि पुराण। तो ये क्वेश्चन यहाँ से एक और आपको मिल गया कि भाई आदि पुराण नामक जो किताब है वो किसने लिखी थी, तो आपने टिक करना है जिनसेन ने लिखी थी। चलिए चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। शक विजेता किसे जाना जाता है? इन चारों राजाओं में से शक विजेता किसे कहते हैं? उन्होंने कहने का तात्पर्य है कि इन चारों में से उस राजा ने शकों को हराया था, इसलिए भाई उनका नाम क्या पड़ गया, शक विजेता पड़ गया आपका।
चलिए, इसका जो आंसर है वो बच्चों है आपका चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त सेकंड। इनको जो है वो शक विजेता कहा जाता था। वजह थी कि जो शक थे वो आपके पश्चिमी तट यानी कि वेस्टर्न घाट पर निवास करते थे और इन्होंने ही क्या किया था, इनको हराया था और इसी कारण जो है चंद्रगुप्त द्वितीय को शकरी या शकारी भी कहते थे। ठीक है, आ सकता है एग्जाम में शकारी पूछेंगे, भाई शकारी बताओ इनमें से किसको कहते थे, तो चंद्रगुप्त सेकंड को कहते थे। और चंद्रगुप्त द्वितीय ने ही विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बेरोजगारों के सहायता दिल्ली के निम्न सुल्तान में से किसने रोजगार कार्य यानी कि एम्प्लॉयमेंट ऑफिस जो है वो स्थापित किया था? ऑप्शंस जैसे आपको दिख रहे हैं, बलबन ने या अलाउद्दीन खिलजी ने या मोहम्मद बिन तुगलक ने या फिरोज शाह तुगलक। चलो बच्चों, इसकी अगर हम बात करें तो इसका जो आंसर है वह है आपका फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, यानी कि शॉर्ट में एफएसटी साहब ने या फिरोज शाह तुगलक ने रोजगार दफ्तर की स्थापना की थी। साथ ही साथ फिरोज शाह तुगलक ने दीवान ए खैरात भी बनाया था, इसको भी याद कर लीजिए, दीवान ए खैरात। ठीक है, दीवान ए खैरात भी बनाया था। ये दीवान ए खैरात का मेन काम था कि जो मुस्लिम अनाथ हैं बच्चे या स्त्रियां हैं या विधवा हैं, विडो हैं, उनको आर्थिक सहायता देना। फिर ये भी ध्यान रखना कि फिरोज शाह तुगलक पहला सुल्तान था जिसने इस्लाम के कानूनों और उलेमा के वर्ग को राष्ट्र के शासन में प्रधानता दी, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन में जो है वो इस्लाम को लागू करवाया और उलेमा जो थे, थे उनका जो रिकमेंडेशंस हुआ करती थी, उनकी जो प्रधानता हुआ करती थी वो इम्प्लीमेंट करवाया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न मध्ययुगीन शासकों में से कौन एक उच्च शिक्षित था यानी कि हाईली एजुकेटेड पर्सन था? ऑप्शन जैसे आप देख रहे हैं, बलबन हो गया, अलाउद्दीन खिलजी हो गया, इब्राहिम लोदी हो गया या शेरशाह हो गया। अच्छा क्वेश्चन है।
चलिए इसकी अगर हम लोग बात करें तो बच्चों इसका जो आंसर है वो है आपका शेरशाह सूरी। ठीक है, यहाँ लिखा नहीं शेरशाह लेकिन शेरशाह सूरी। और अगर इसकी हम बात करें कि शेरशाह सूरी मध्यकालीन या मध्ययुगीन शासकों में सबसे उच्च शिक्षित शिक्षित था, हाईली एजुकेटेड था। शेरशाह सूरी ने खास तौर पे जो आपका जौनपुर था, जौनपुर, ठीक है, नाम याद रखना, जौनपुर जो था वहाँ पर अरबी फारसी इतिहास पर विशेष अध्ययन किया था। और उस समय यानी कि शेरशाह सूरी के समय जो आपका जौनपुर हुआ करता था वो प्रसिद्ध शिक्षा का केंद्र था। ये भी ध्यान रखना, एग्जाम में आ सकता है कि शेरशाह सूरी के समय इन चारों में से कौन सा प्रसिद्ध शिक्षा का केंद्र था, तो आपने टिक करना है जौनपुर। और जो भारत में पूर्व के सिराज के नाम से प्रसिद्ध है, यानी कि जौनपुर को भारत का पूर्व का सिराज भी कहा जाता था। ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। बेस नगर अभिलेख का हेलियोडोरस कहाँ का निवासी था? ठीक है, यानी कि बेस नगर अभिलेख जो है किससे संबंधित है? हेलियोडोरस से संबंधित है। पूछा गया है हेलियोडोरस कहाँ का निवासी था। ठीक है बच्चों, इसका जो आंसर है वो है आपका तक्षशिला। एक और क्वेश्चन देखेंगे, मध्यकालीन भारत के मुगल शासक वस्तुतः थे, यानी कि जो मुगल शासक थे जो भारत में उन्होंने राज्य किया वो किस मुस्ता किस को बिलोंग करते थे इसमें से? फारसी यानी कि ईरानी, चगताई तुर्क, तुर्क या अफगान या इनमें से कोई भी नहीं। चलिए बच्चों, इसका जो आंसर है वो है आपका सी, यानी कि चगताई तुर्क जो थे ये लोग थे। ठीक तो बच्चों, अगर आप यहाँ तक रुके हुए हैं, एट क्वेश्चन आपने अटेंड किया है, तो आठ में से कितने सही हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अगर आप UKPSC 2024 की टेस्ट सीरीज़ परचेज़ करना चाहते हैं, चाहे आपकी इंग्लिश में हो चाहे आपकी हिंदी में हो, तो आप मुझे इस नंबर पे WhatsApp पे मैसेज भेज सकते हैं, या इस वीडियो के लिंक में मेरी ऐप का यानी कि Equator Academy का ऐप का लिंक दे रखा है, वहाँ से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और ये मॉक टेस्ट सीरीज़ इंग्लिश में या हिंदी में परचेज कर सकते हैं।